सब्सक्राइब कीजिए AQ Tech Hindi चैनल को और दबाईए इस बेल बटन को टेकनलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक तो मैं चैनल दूस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ सबसे पहले आपको Windows 11 के सर्ज बार में जाना है फिर आपको यहाँ पर ठाइप करना है Services इसके बाद आपको इसको क्लिक करकर Open कर देना है तो जैसे के आप यहाँ पर देख सकते है Services का विंडो यहाँ पर Open हो गया है फिर आपको यहाँ पर find out करना है windows update तो जैसे कि अभी आप यहाँ पर दिख सकते हैं windows update आप इसको select कीजे फिर आपको right click करकर यहाँ पर property के उपर click कर देना है और यहाँ पर start up type में आपको automatic select करना है फिर आपको यहाँ पर apply के उपर click करके okay के उपर click कर देना है फिर आपको इस window को close कर देना है उसके बाद आपको Windows 11 की setting में जाना है यहाँ पर start menu के उपर click कीजे setting के उपर click कीजे Windows 11 की setting open हो जाएगी उसके बाद आपको scroll करना है फिर आपको यहाँ पर troubleshoot के उपर click कर देना है उसके बाद यहाँ पर other troubleshooter के उपर click करने के बाद आपको यहाँ पर windows update को option है आप यहाँ पर run के उपर click कीजे तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं detecting problems तो यह process complete होने तक आप थोड़ा सा wait कीजे और मैं इस process को fast forward कर लेता हूँ तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं process complete होगा है आपको इसको close कर देना है setting को close कर देना है फिर आपको यहाँ पर PC को एक बार restart कर देना है restart करने के बाद आपको windows 11 की setting में आना है फिर आपको यहाँ पर windows update को पर click कर देना है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अगर आपके पास यहाँ पर अपडेट शो हरा है तो आप जो है अपडेट कीजिए तो इस तरीके से इसकी प्रॉब्लम सॉल्फ दोर सकते हैं अगर आपके पास भी Windows 11 में Windows Update Error आ रहा है तो उमीद है आपको यह छोटा सा वीडियो पसंद आ गया हो तो प्लीज लाइक कर देनो और चैनल को सब्सक्राइब करें पिना मत जाना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में